हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। gosht bhuna तो आप लोग बहुत तरीके से खाए होंगे या गोश्त कौशा जो बहुत ही सिंपल तरीके से आज मेरी माँ बना के दिखाएंगे, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। घर की मसाला से, बहुत ही कम मसाला से मज़ेदार गोश्त करी या gosht bhuna जो भी आप लोग बोल सकती है, कैसे बनाते हैं आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आप लोग पूरा पूरा वीडियो देखते रहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। gosht bhuna बनाने के लिए देखिए गोश्त लेकर आए हैं बाज़ार से, फ्रेश गोश्त डेढ़ किलो गोश्त लाए हैं। अभी मैं पीस पीस करके काट के साफ़ करके धो लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पीस पीस करके काट लिए हैं। अभी ठंडे पानी से साफ़ करके धो के दूँगी, माँ बनाएंगे। और माँ सारे मसाला रेडी कर रही है। देखिए फ्रेंड्स, गोश्त साफ़ करके धो लिए हैं, माँ सारे मसाला दे देंगे इसमें। बहुत ही सिंपल तरीके से Village Style में चूल्हे पर बना के दिखाएंगे। गोश्त में देने के लिए ज़ीरा फ्राई कर रही है, भून रही है देखिए। और इसमें गोश्त में सारे मसाला दे देंगे, जैसे कि नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, आप लोग आप लोगों का हिसाब से दे दीजिएगा। इसमें दे देंगे दो चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी दे दिए हैं। एक कप प्याज दे देंगे, चार पांच हरी मिर्च, दस बारह दे दिए हैं फ्रेंड्स। और दे देंगे एक चम्मच धनिया के पाउडर और दो चम्मच लहसुन, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच लहसुन दिए हैं, एक चम्मच अदरक बड़ा चम्मच दे दिए हैं। और देखिए छोटी इलायची, बड़ी इलायची देखिए इस तरह से चीर के दे रही है। और इसमें दे दिए हैं सरसों का तेल, मैं दिखाना भूल गई थी फ्रेंड्स। वे सारे मसाले के साथ अच्छी तरह से चम्मच से मिक्स करके आधा घंटा रख देंगे। उसके बाद gosht bhuna बनाएंगे, गोश्त कौशा बनाएंगे। देखिए सारे मसाले के साथ गोश्त अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं।
তেল দিনে সোমবার দিন হুম
आधा घंटा हो चुकी है। देखिए ढक्कन देके रख दिए थे।
আর না তোরা
तो चलिए वे गोश्त बनाते हैं। गोश्त बनाने के लिए कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और सरसों का तेल दे दिए हैं एक कप, और सरसों का तेल में एक चम्मच जीरा दे दिए हैं और दो तीन प्याज, हरी मिर्च और सारे अच्छी तरह से फ्राई करना है।
लाल लाल करके फ्राई करेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और इसमें दे दिए हैं दो तीन लौंग, दालचीनी और इसमें भी गोश्त दे देंगे फ्राई करने के बाद। देखिए फ्रेंड्स, गोश्त दे दिए हैं। गोश्त इसी तरह से सारे मसाले के साथ चार पाँच मिनट तक भूनने के बाद इसमें ढक्कन दे देंगे।
পালান পালাই নেই এমনি এত অভদ্র পালান পালাই গো হাই হ্যাঁ বাচ্চা মানুষ দেখছে না আজ আসি দেখি আজ আজ মুশকিল লাগে না খাওয়া কম হয়।
देखिए फ्रेंड्स, सारे मसाले के साथ गोश्त अच्छी तरह से भून लिए हैं चार पाँच मिनट तक। इसमें भी ढक्कन दे के लो टू मीडियम फ्लेम में पकाएंगे, भुनेंगे।
এত আল্লাহ আদালত করে আল্লাহ আদালতের বাঘ আছে।
और देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट तक अच्छी तरह से भुनने के बाद मैंने ढक्कन हटा के दिखाया है। देखिए माँ इसमें जीरा पाउडर और गरम मसाला दे रही है। फिर से अच्छी तरह से भुनेंगे क्योंकि ये थोड़ी सी टाइट होती है गोश्त, इसीलिए चार पाँच मिनट तक भुनने के बाद पाँच मिनट तक ढक्कन दे के भून लिए हैं। उसके बाद फिर से चार पाँच मिनट तक अच्छी तरह से भुनने के बाद ढक्कन दे देंगे और अच्छी तरह से पकाएंगे।
ইয়ে না কোনো দাও।
ये देखिए फ्रेंड्स, गोश्त कितनी अच्छी लग रही है, कितनी अच्छी कलर आई है, थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है माशाल्लाह के मैं क्या बताऊँ। देखिए अच्छी तरह से परफेक्टली माँ गोश्त भून लिए हैं। अच्छी तरह से देखिए प्याज से पानी छोड़ चुकी है, दरदरा हो चुकी है। पहले दस मिनट तक अच्छी तरह से भुनने के बाद ढक्कन देके लो टू मीडियम फ्लेम में इस तरह से फिर से दस मिनट तक पकाया है, भुननी भून लिए हैं। अभी इसमें पानी दे देंगे।
না যাই দিন। মানে একটা দশ না দিন ওটা দাও ওই যে ডাল তলা সামনে ও তলা দাও।
फट कर ना नु दे नु दे नु दे ना रे खराबी।
देखिए फ्रेंड्स। कोशा।
खाने का तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो सिस्टर ने दो चेक करके चेक करने के लिए मुझे बोल रही थी तो मैंने दे दिए हैं। और देखिए माँ इसमें पानी दे दिए है।
पानी दे दिए हैं। अभी दस पंद्रह मिनट तक पकाना है कि ये गोश्त बनाने में हमें, हम लोगों को थर्टी मिनट्स लगने लगी है फ्रेंड्स, क्योंकि थोड़ी सी टाइम लगती है। पहले दस मिनट अच्छी तरह से भुनने के बाद फिर से ढक्कन दे के लो टू मीडियम फ्लेम में दस मिनट तक भून भून लिए है।
উঠছি। উঠ দিদি।
उसके बाद फिर से दस मिनट तक इस तरह से पानी दे के पकाया है। और देखिए फ्रेंड्स, फाइनली gosht bhuna हमारी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। थोड़ी सी ठंडा करने के बाद आप लोगों से मिलती हूँ। वाह, ये देखिए फ्रेंड्स, फाइनली gosht bhuna हमारी पूरी तरह से हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, कितनी अच्छी कलर आई है। माँ एक बर्तन में सर्व करके दे दिए हैं। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ही अच्छी बनी थी, बहुत ही टेस्टी बनी थी। सच में आप लोग भी इस तरह से बना के ज़रूर खाएं और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना फ्रेंड्स आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से माँ आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कैसी लगी और आप लोग मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए। Thank you.